जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, आज दोपहर को एक बजे मुझे एक butterscotch photo sheet cake का ऑर्डर आया था, जो कि चार के जी का था और मुझे पाँच बजे तक डिलीवर करना था। फिर मैंने उनसे बोला कि पाँच बजे तक तो नहीं हो पाएगा, छः बजे तक हो जाएगा। उन्होंने बोला जितना जल्दी हो सके आप कर देना। फिर मैं प्रीमिक्स ली, उसमें पानी ऑयल डाल के बैटर बनाई और केक टिन में ओटीजी में उसको बेक होने के लिए रख दिया। दो केक के सीट को बेक होने के लिए मुझे लगभग दो घंटे के आसपास लगे। उस बीच में मैंने क्रीम को बीट करके पाइपिंग बैग में डाल के फ्रीज में रख दिया। दोनों पीसेस के ऊपर ये जो ब्राउन पोर्शन थे, इसको मैंने हटा के दो दो भाग में इसको डिवाइड कर लिया। ये केक अभी भी गर्म थे, इसलिए मैंने इनको टू लेयर्स में डिवाइड करके पंखे के नीचे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। स्पंज को मैंने 12 बाई 12 केक टिन में बेक किया था और जो बोर्ड है वो 14 बाई 14 का था। अगर सही से बनाया जाए तो चार के जी के केक के लिए 14 बाई 14 का केक टिन यूज होना चाहिए और 16 बाई 16 का केक बोर्ड यूज होना चाहिए। लेकिन मेरा फ्रिज छोटा था और उसके अंदर 16 बाई 16 का केक बोर्ड नहीं आ रहा था, जिसके वजह से मैंने यहाँ पे एक लेयर एक्स्ट्रा ऊपर रख दिया था, जबकि थ्री लेयर्स का केक होना चाहिए। यहाँ पे फोर लेयर्स का केक हो गया था और इसकी हाइट बहुत हो गई थी। इससे केक के जो पीसेस है वो प्रॉपर नहीं निकल पाते, ज़्यादा हाइट के निकल जाते हैं। इसलिए अगर आप स्क्वायर साइज़ में केक बना रहे हो तो 16 बाई 16 का केक बोर्ड यूज करो और 14 बाई 14 का केक टिन यूज करो। स्पंज को सोक करने के बाद फिर मैंने इसके ऊपर क्रीम स्प्रेड किया, फिर इसके ऊपर butterscotch के दाने, काजू, almond, white chocolate, dark chocolate और फिर इसके ऊपर कैरेमल, सबको अच्छे से स्प्रेड कर दिया। फिर दूसरा लेयर रख के फिर उसको भी सोक कर लिया। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास साढ़े चार से पाँच घंटे का समय था और सबसे मेरे घर से जो नज़दीक photo प्रिंटर वाला दुकान था वो पाँच किलोमीटर का था। तो पहले मैंने उनको कॉल किया कि क्या आप मुझे करके दे दोगे photo print, तो उन्होंने बोला कि आप चार बजे तक आ जाओ, हम करके दे देंगे। फिर मैंने बोला ठीक है, मैं आपको फ़ोटो सेंड कर देती हूँ, आप बना के रख देना, मैं जाके खाली कलेक्ट करके ले आऊँगी, पेमेंट मैं ऑनलाइन कर दूँगी पहले ही। तो उन्होंने बोला ठीक है आप भेज दो, मैं देख लेती हूँ। लेकिन जैसे ही चार बजा और मैंने केक को कंप्लीट करके उनको कॉल किया कि मैं अभी आ रही हूँ, तो उन्होंने बोला कि मेरा प्रिंटर अभी सेट नहीं हुआ है, आप पाँच बजे तक आओ। फिर मैंने मैसेज किया कि मैडम मुझे पाँच बजे तक केक को डिलीवर देना था, मैंने आपको बोला था, अब पाँच बजे अगर आपके पास आऊँगी तो फिर वहाँ से कब बना के लेके आऊँगी और कब बाकी का कंप्लीट करूँगी और कैसे मैं पाँच बजे तक केक को दूँगी।
तो फिर उन्होंने ऐन मौके पे मुझे ये बोल दिया कि आप दूसरे कहीं से करा लो। और दूसरा जो जगह था photo print मेरे घर से वो 10-12 किलोमीटर दूर था। और फिर तुरंत मैंने जो डिज़ाइन बनाना था उसका नोज़ल पाइपिंग बैग में डाला, कलर जो करना था वो सब कुछ रेडी करके फ्रिज में रख दिया और ओला बेटे को बोली करने के लिए वो कर दिया और तुरंत मैं निकल गई। और रास्ते में दुकान वाले को फ़ोन की कि आप मैं फ़ोटो सेंड करती हूँ, आप मेरा करके रखना, मैं जाके तुरंत कलेक्ट करके आ जाऊँगी। तो उन्होंने बोला ठीक है आप भेज दो। लेकिन उस दिन मेरा नेट में इससे प्रॉब्लम आया कि मेरा फ़ोटो जा ही नहीं रहा था उनके पास। सब बोलते हैं ना, मुसीबत जब आती है तो चारों तरफ से आती है। लेकिन मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगी, मुसीबत आती है तो आपको कुछ सिखा के जाती है, तो हमेशा मुसीबत को नेगेटिवली मत लिया कीजिए। देखिए, मुझे पता है आपको butterscotch cake मुझसे भी बहुत अच्छा बनाना आता है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि जो प्रॉब्लम मुझे हुआ वो प्रॉब्लम आपको होने से आप बेहतर और कैसे कर सकते हो। इस तरह से मैं दुकान में पहुँची और रास्ते में ही वो ऑटो वाले से बोल रही थी कि भैया आप एक काम करना, आप वहीं पे दस मिनट रुक जाना और मुझे वापस लाके छोड़ देना, जितना आपका पैसा बनता है मैं दे दूँगी। लेकिन ऑटो वाले ने बोला कि नहीं, मुझे स्टेशन साइड जाना है, मैं उल्टा इस साइड नहीं आऊँगा। फिर दुकान में पहुँचने से पहले ही मैंने पैसे पर्स से निकाल के हाथ में पकड़ लिए ताकि लेट ना हो, किसी भी तरह की लेट मैं उस टाइम नहीं चाहती थी। और जैसे ही पहुँची उनको उनका पैसा दी और फिर फिर भाग भाग के दुकान के अंदर गई, काउंटर के पास उनको बोली कि मुझे photo print लेना है। तो उन्होंने बोला आप व्हाट्सएप में इसको जल्दी से भेज दीजिए। और तब देखी तो मेरा नेट काम नहीं कर रहा है। फिर वहाँ पे एक भैया को बोली कि आप थोड़ा सा नेट दीजिए मैं ताकि इसको भेज सकूँ। तो फिर उन्होंने नेट दिया और मैं भेज के तुरंत उसको करवा के फिर से ऑटो लेके फिर वापस आई। और घर में मैं एग्जैक्ट पाँच बजे पहुँची और तुरंत बेटे को फ़ोन दे दी कि तुम ऑटो वाले को फ़ोन करके बुला लो ताकि मैं बाकी का केक का जो बॉर्डर है वो बना लूँ और फ़ोटो शीट लगा लूँ। तब तक वो कॉल लगा के मुझे दे दिया और मैं फ़ोन की तो बोले कि मैं तो छः बजे से पाँच मिनट पहले ही आ पाऊँगा, उससे पहले नहीं आ पाऊँगा क्योंकि मुझे स्कूल के बच्चों को लेने जाना है। लेकिन सूरत में यहाँ पे सात बजे तक शाम होता है और मुझे लगा कि अभी धूप है बाहर, ऑटो में मैं केक को भेजूँगी तो केक का जो बॉर्डर है तुरंत बनाई हूँ वो सेट नहीं हुआ है, अगर इसमें धूप लगा तो ये मेल्ट करना स्टार्ट हो जाएगा। तो फिर उनको मैंने फ़ोन करके मना किया और दूसरा कार मैंने हायर किया, उसमें फिर लेके मैंने छः बजे से पहले पहुँचा दिया।
केक डिलीवर करने जा रही थी, आधे रास्ते में पहुँची होंगी, फिर एक पिज़्ज़ा का ऑर्डर आया था। तो उस टाइम इतना टेंशन था कि पहुँचाने का तो मैंने उनको मना कर दिया कि आज नहीं हो पाएगा। फिर केक डिलीवरी करने के एक घंटे बाद मुझे एक छेना पोड़ो का ऑर्डर आया था, जो कि आधा किलो का था। तो फिर मैं घर आके पहुँच के रात को उसको बना लिया था और सुबह उनको दे दिया था। अगर आप भी सूरत में रहते हो और मेरे किचन से फूड ऑर्डर करना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कॉल करके डिटेल पता कर सकते हो। साथ में अगर आप सूरत या भुवनेश्वर में रहते हो और मेरे यहाँ से क्लासेस लेना चाहते हो तो मेरे पास थर्टी क्लासेस से डिटेल्स के लिए आप कॉल करके पता कर सकते हो।